आप मार्केट में ये चार गलतियाँ कर रहे हो जिनसे आपका प्रॉफिट नहीं बन पा रहा, और आप क्या बहुत सारे एक्सपर्ट ट्रेडर भी ये गलतियाँ करते हैं। तो अगर आप एक एक्सपर्ट हो या फिर बिगिनर्स हो तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। हो सकता है आप इन गलतियों को ना करते हो, लेकिन आपको ये तो पता चले कि आप किन किन चीजों में बहुत ही ज्यादा एक्सपर्ट हो करेंगे। यहाँ पे लॉस आपको हाई होता है और प्रॉफिट्स कम होता है। उसका दो रीजंस है कि आप ना हमेशा हाई रेट्स पे बाई करते हो। आपने सेवन रुपीज रेट पे बाई कर लिया, आपने आठ रुपीज रेट पे बाई कर लिया, सिर्फ दो या तीन रुपए के प्रॉफिट पे। तो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि आप मैक्सिमम हाई रेट पे जो बाय कर रहे हो, छह रुपए से प्राइस के ऊपर बाय मत करो। मतलब अगर, अगर आप छह रुपए लगाते हो तो दस मिलेगा और साठ रुपए लगाओगे तो सौ मिलेगा। लेकिन अगर आप सत्तर लगाओगे तो वहां आपको लॉस ज्यादा होगा, क्योंकि अगर आप नहीं जीतते तो आपको हारना ही पड़ेगा, सिंपल सा फंडा है। तो वहां पे लॉस ज्यादा एंड प्रॉफिट्स कम होता है। सेकंड पॉइंट आता है एग्जिट ऑप्शन नॉट यूज। अब देखो, आप एक नए ट्रेडर हो या फिर बिगनर ट्रेडर हो, अगर आपको नहीं मालूम इसको कैसे यूज करना है, इसको क्यों यूज करना है, तो आप अभी एक्सपर्ट नहीं बने cricket trading में, क्योंकि अगर आप एग्जिट ऑप्शन का ही यूज नहीं करोगे तो आईपीएल 2024 में, पीएसएल में, डब्ल्यूपीएल में कभी भी आपका प्रॉफिट नहीं बनेगा। तो अगर आपको थोड़ा सा भी प्रॉफिट बनाना है तो याद रखना कि आपको एग्जिट ऑप्शन का यूज करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस ऑप्शन को यूज करना सीख लो। थर्ड पॉइंट आता है कि यहाँ पे ना आप ना स्ट्रेस में एंट्री करते हो। स्ट्रेस में एंट्री का मतलब देखो, एक एंट्री होती है जब हम मार्केट के शुरू होने से पहले एंट्री लेते हैं, और एक एंट्री तब होती है जो मार्केट का प्राइस या तो हमारी टीम जीत रही होती है या हमारी टीम हार रही होती है, तब हम जो स्ट्रेस में जीतेंगे हारेंगे जीतेंगे हारेंगे, स्ट्रेस में जो एंट्री लेते हैं उसको स्ट्रेस वाली एंट्री कहते हैं। और मैक्सिमम टाइम, मैक्सिमम टाइम अगर हम एक स्ट्रेटजी के अनुसार नहीं चलते तो स्ट्रेस वाली एंट्री में हमें लॉस ही होता है। तो आपको स्ट्रेस वाली एंट्री नहीं करनी, आपको मार्केट के शुरू होने से पहले ही पता कर लो कि आपको एंट्री कब लेना है, आपको एग्जिट कब लेना है, उसके अकॉर्डिंग आप एंट्री लो, एग्जिट लो तो ज्यादा बेहतर है। ट्रेडिंग ना एक ऐसा गेम है जिसको अगर आप गलतियां करते रहोगे तो कितना भी आपकी विनिंग ऑफ प्रोबेबिलिटी होगी, मार्केट से कभी भी पैसा नहीं बना पाओगे। तो ओवर ट्रेडिंग को रोकने के लिए मैं कुछ आपको एग्जांपल दूंगा जिससे आपके माइंड में ये समझ आएगा आपको कि ओवर ट्रेडिंग किस तरीके से आपके इन्वेस्टमेंट को खा रही है। ये है कि आप एक दिन में कम से कम दस पांच ट्रेड ले रहे हो, वो ओवर ट्रेडिंग हो गई। अब ओवर ट्रेडिंग आपके इन्वेस्टमेंट को कैसे खा रही है, देखो पहले के अकॉर्डिंग अब कमीशन बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं और कमीशन, अ, सारी ही एप्लीकेशन बीस परसेंट ले रही है। तो देखो कमीशन अगर आप बार-बार सभी ट्रेडों में दोगे तो ये बताओ कि आपको कितना ज्यादा कमीशन देना पड़ेगा। आप लॉस करोगे, प्रॉफिट करोगे, लॉस करोगे, प्रॉफिट करोगे, मतलब दस बार खेल रहे हो, पांच बार जीत रहे हो, पांच बार लॉस कर रहे हो, फिर भी आप लॉस में हो क्योंकि आपने कमीशन भरा है। तो वो कम, कमीशन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है एक क्रिकेट ट्रेडर के लिए, जिस वजह से हम हमेशा मैक्सिमम टाइम 95 ट्रेडर्स लॉस में ही रहते हैं। तो आपको मैं एक एप्लीकेशन बताता हूं जिसका नाम है SportsBaazi, जहां पे आपको 15% कमीशन देना पड़ेगा। जी हाँ, प्रोबो पे ट्रेडेक्स पे 20% कमीशन, यहाँ पे आपको सिर्फ 15% कमीशन देना है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप Download कर लेना। जैसे ही आप Download करोगे, अगर आप नए यूजर्स हो तो आपको दस रुपीज का रियल कैश मिलेगा, लेने के लिए यूज कर सकते हो। जी हाँ, और अगर आप पुराने यूजर्स हो और पैसे डिपॉजिट करते हो, नए या पुराने हो, तो S B five hundred, S B hundred code use कर लेना ताकि आपको मेगा लीग्स की फ्री टिकट्स मिल जाए। और फैंटेसी क्रिकेट के स्टॉक मार्केट में कैसे ट्रेड करना है इसके ऊपर डिटेल वीडियोस बना रखी है, आप इसमें भी ट्रेड कर सकते हो। और Prediction, तीनों ही चीज आप यहाँ पे कर सकते हो। और SportsBaazi में स्पोर्ट्स से रिलेटेड सारी ही Prediction आपको देखने को मिल जाएगी। और अब देखो, मैं आपको इसको खेलना बता देता हूं। अगर आपको कोई सी भी टीम का मैच हो, अगर आपको लगती है कि ये टीम जीतेगी या फिर हारेगी, तो आप ट्रू एंड फॉल्स में जो भी सेलेक्ट करो, उसके बाद क्वांटिटी सेलेक्ट कर लेना और नीचे कॉन्टेस्ट ऑप्शन आएगा, ये वाले कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लेना। बस जितनी क्वांटिटी आप यूज करोगे उतने आपको पैसे देने पड़ेंगे और उसके अकॉर्डिंग आपको प्रॉफिट्स होंगे। और इतना ही नहीं, लाइव मार्केट में ढेर सारे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें आप ट्रू एंड फॉल्स में Prediction करके पैसा अर्न कर सकते हो। और आपको ये भी Prediction मिलती है कि 20 ओवर में या 6 ओवर में कितना रन अबोव जाएगा या फिर बिलो जाएगा। तो ये सारी Prediction आप SportsBaazi पे कर सकते हो। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से जाके इस एप्लीकेशन को Download कर सकते हो। बाय the way, आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया चार ऐसे रूल्स जिसको अगर आप रोक लोगे तो प्रॉफिट मार्केट से अपने आप धीरे-धीरे आप बनता जाएगा। और ये एक बार में खत्म नहीं होगा, ओवर ट्रेडिंग आपकी एक बार में खत्म नहीं होगी, आप धीरे-धीरे प्रैक्टिस करोगे ना तभी ये चीज आपके कंट्रोल में आएगी। क्योंकि सपोज करो अगर आप दिन के 20 ट्रेड लेते हो तो ओवर ट्रेडिंग का ये मतलब है कि आप ज्यादा कमीशन भर रहे हो, तो आपके माइंड को जो उसकी लत लग चुकी है तो थोड़ा सा टाइम लेगा, लेकिन धीरे-धीरे प्रैक्टिस करोगे तो आप ओवर ट्रेडिंग अपने आप आपकी बंद हो जाएगी। काम करो, मुझे कमेंट करके ये बताओ कि आप इन चारों चीजों में से कौन-कौन सी गलतियां करते हो और ये चारों गलती आपकी बिल्कुल राइट है तो आपने कितना प्रॉफिट्स बनाए, ताकि जो हमारे नए यूजर्स हैं उनको थोड़ा मोटिवेट मिले और वो भी समझ सके कि मार्केट में किस तरीके से प्रॉफिट्स बनते हैं, किस तरीके से कितना ज्यादा लॉस होता है। अगर आपको ज्यादा लॉस हुआ है तो भी आप हमारे कमेंट पे बता सकते हो। I hope ये वीडियो आपको अमेजिंग लगा होगा। अगर अमेजिंग लगा है तो एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं।